विकिरण। एक तीसरा प्रकार भी है, जिससे ऊष्मा गर्म पिंड से ठंडे पिंड में जा सकती है। स्थानांतरण के इस प्रकार को संवहन कहते हैं और इसे दोनों पिंडों के बीच किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं पड़ती। सभी गर्म पिंड ऊष्मा विकिरित करते हैं। गर्म पिंड अपने चारों तरफ़ ऊष्मा की किरणों का विकिरण करता है। सूर्य की ऊष्मा हम तक विकिरण के माध्यम से पहुँचती है। ये कई लाख किलोमीटर की दूरी तय करके पृथ्वी तक पहुँचती है। जब ये ऊष्मा किसी पिंड पर पड़ती है तो इसका कुछ हिस्सा परावर्तित हो जाता है, कुछ अवशोषित हो जाता है और कुछ भाग प्रसारित हो जाता है। अवशोषित हिस्से के कारण पिंड का ताप बढ़ जाता है। बादलों वाली रात साधारण रात से गर्म होती है। जब आसमान साफ़ होता है तो ऊष्मा का विकिरण वायुमंडल में चला जाता है। लेकिन बादलों की उपस्थिति के कारण यह तापीय विकिरण परावर्तित होकर पृथ्वी पर वापस आ जाता है और हम गर्म महसूस करते हैं।